हेलो एवरीवन, मेरा नाम है खान और आप देख रहे हैं लॉजिक ट्रेडिंग का दूसरा चैप्टर, जिसमें हम सीखेंगे आईएफसी क्या होता है, imbalance क्या होता है और आपका order block क्या होता है। तो ये सारी चीज़ें आप इसमें वन बाई वन सीखेंगे। तो सबसे पहले हम कवर करेंगे कि आपका जो imbalance है, जिसको इनएफिशिएंट प्राइस एक्शन बोलते हैं, वो क्या होता है, उसको कैसे करके मार्क करें। और उसके बाद हम सीखेंगे कि हमारा ऑर्डर फ्लो क्या होता है, हमारा order block क्या होता है। तो इस चैप्टर में हम तीन टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले कवर करते हैं कि आपका जो imbalance है वो क्या होता है, जिसको जनरली यूज़ अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है, F V G, fair value gap, inefficient price action और आपका imbalance. तो अभी देखते हैं कि डायग्राम पे ये कैसे करके इसको मार्क कर सकते हैं और ये क्या होता है। अगर आप डायग्राम वन में देखोगे तो जो आपका imbalance है, imbalance बेसिकली प्रीवियस कैंडल का लो और नेक्स्ट कैंडल का हाई, उसके बीच का जो गैप होता है। तो सबसे पहले imbalance की एक डेफिनेशन समझ लेते हैं, imbalance होता क्या है और ये क्यों क्रिएट होता है। imbalance जब क्रिएट होता है जब मार्केट एक अनहेल्दी प्राइस एक्शन के साथ में ऊपर या नीचे की तरफ जाता है, तो उसमें क्या होता है, मार्केट imbalance क्रिएट करता है और मार्केट उसी imbalance को फिल करने के लिए वापस आता है मोस्ट ऑफ the time और फिर मार्केट कंटिन्यू ऊपर जाता है। तो ये कैसे करके काम करता है, अगर आपको इसको आइडेंटिफाई करना है तो कैसे करके आप इसको कर सकते हो। अगर मैं डायग्राम वन की बात करूं तो जो सबसे लास्ट कैंडल है, जो आपकी ग्रीन कैंडल है, जो कि यहाँ पे बनी है, अगर मैं इस कैंडल का लो मार्क करूं, क्यों? क्योंकि मार्केट बेरिश है तो मुझे यहाँ पे लो मार्क करना होगा। तो प्रीवियस जो कैंडल है उसका लो मार्क करूंगा और जो बीच वाली कैंडल है उसका कुछ नहीं करना होता, आपको थर्ड वाली कैंडल का हाई मार्क करना होता है जो कि यहाँ पे है। तो इन दोनों कैंडल के बीच में अगर कोई भी गैप क्रिएट होता है तो वो हमारा imbalance होता है। अगर ये दोनों कैंडल यहाँ पे मिल जाती कुछ इस टाइप से तो यहाँ पे कोई भी imbalance नहीं होता। अगर मैं इसको पूरा मार्क करूँ सर्कल से तो कुछ इस तरीके से आप इसको मार्क करना है, आपको कुछ इस तरीके से इसको मार्क करना है। तो ये जो आपका बैलेंस है बीच में, ये आपका imbalance होता है। इसको एफ वी जी भी बोलते हैं, इसको imbalance बोलते हैं, इसको एफ वी जी भी बोलते हैं और इसी को इनएफिशिएंट प्राइस एक्शन भी बोलते हैं। अगर मैं थोड़े से डाउन साइड में आऊँ और यहाँ से अगर मैं हाई लो मार्क करना स्टार्ट करूँ, जो कि यहाँ से ये वाली कैंडल का हमें लो पकड़ना है और जो नेक्स्ट कैंडल बनी है ये बीच वाली कैंडल आपको छोड़ देनी है, थर्ड वाली कैंडल का हाई मार्क करना है जो कि यहाँ पे है, और इसको मैं एक्सटेंड करूँ तो ये वाला जो गैप है बीच में, इसको ही imbalance बोलते हैं और मार्केट इसको फिल करने के लिए वापस आती है मोस्ट ऑफ the time और उसके बाद ही मार्केट नीचे जाएगी अगर मार्केट बेरिश है। और सेम चीज़ें आपकी अप्लाई होंगी बुलिश मार्केट में। अगर मार्केट बुलिश है तो आपको जो हाई से पकड़ना होता है, अगर मार्केट बेरिश है तो आपको लो से पकड़ना होता है। ये हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, जब मार्केट का ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो जाता है तब, ठीक है। तो ये आपका imbalance यहाँ पे प्रॉपर है। इन केस अगर यहाँ पे क्या होता, ये वाली जो कैंडल है इसका हाई जो है काफ़ी बड़ा हो जाता है कुछ इस टाइप से, राइट। और ये वाली जो कैंडल है इसका भी जो लो है वो कुछ इस टाइप से हो जाता यहाँ पे, राइट। तो इन दोनों का अगर हम हाई लो मार्क करें तो कुछ इस तरीके से होगा यहाँ पे और यहाँ पे, जो कि यहाँ पे शो कर रहा है कि यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई imbalance नहीं है, कोई गैप नहीं है, पूरा जो गैप था इसके बीच का वो फिल हो चुका है। तो यानी कि यहाँ पे कोई imbalance नहीं बचा, सिर्फ ऊपर वाले में imbalance है। अगर ये दोनों बिग इसकी जो शेडो है वो आपस में नहीं मिलती तो आप वहाँ पे जो होता है आपका imbalance होता है और मार्केट उसको फिल करने आएगी, चाहे आपका imbalance छोटा हो बड़ा हो, हर imbalance की इक्वल वैल्यू होती, इसमें साइज से कोई डिपेंड नहीं करता। ऐसे ही तीसरे सिनारियो में अगर आप देखोगे तो मार्केट का जो लो बनाया है कैंडल का वो यहाँ पे है और आपका हाई जो है वो यहाँ पे है। तो ये जो आपके बीच का गैप है यही आपका imbalance है और ये बेरिश मार्केट में है। तो मार्केट जब भी ऊपर जाएगी तो मोस्ट ऑफ the time आपका जो एक्सट्रीम वाला है उसको फिल करने तक जाएगी और उसके बाद फिर नीचे आती है, ठीक है। तो ये आपका हो गया imbalance इन बेरिश मार्केट। अब आती है दूसरी कंडीशन जो कि इस साइड में है, ये भी सेम डायग्राम है। और यहाँ पे अगर आप स्टार्ट करोगे imbalance मार्केट करना तो कैसे करके करोगे, ये जो कैंडल है आपकी टॉप वाली, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं इसको। तो ये वाली जो बुलिश कैंडल है इसका लो आपको मार्क करना है और जो थर्ड वाली कैंडल है उसका क्या करना है, हाई मार्क करना है। तो इसके बीच में अगर आप देखोगे कोई भी यहाँ पे गैप नहीं है। जब इन दोनों के बीच में कोई गैप नहीं है तो यहाँ पे कोई भी imbalance नहीं है। मार्केट को यहाँ पे आने का कोई बहुत कम चांसेस है कि मार्केट यहाँ पर आपकी आएगी। अगर हम इससे थोड़ा सा डाउन साइड में हम देखेंगे, इसको समझेंगे कि imbalance और कहाँ पे हमें, आपको अगर imbalance टॉप पे नहीं मिल रहा तो आप उसको स्लाइडली नीचे की तरफ आइएगा और आइडेंटिफाई करेगा कहाँ पे आपका imbalance है, क्योंकि वहीं से आपको मार्केट में रिएक्शन देखने को मिलेगा। और थर्ड वाली कैंडल जो आपकी, फिर जो नेक्स्ट वाली कैंडल बनी है उसका लो आपका यहाँ पे है और जो थर्ड वाली कैंडल है उसका हाई यहाँ पे है। अगर हम इन दोनों के बीच का गैप अगर आइडेंटिफाई करें तो कुछ इस टाइप से है और ये हमारा जो है प्रॉपर imbalance है। और अगर हम नेक्स्ट स्टेप में जाएं, दूसरा और imbalance आइडेंटिफाई करें तो कैसे करना है आपको कि सिंपली आपको कैंडल का लो लेना है और थर्ड कैंडल का हाई, लेकिन यहाँ पे किसी भी टाइप का imbalance क्रिएट नहीं किया है मार्केट ने। अगर हम इसको इस टाइप से मार्क करेंगे तो यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई भी imbalance क्रिएट नहीं हुआ है, तो इसको हम निगलेक्ट कर देंगे, ये आपका वैलिड imbalance नहीं है। प्रॉपर जो imbalance बना है सिर्फ एक ही बना है इस वाले मूव में, और आपको कभी एक भी मूव देखने को मिलेगा, कभी दो भी मिलेंगे, कभी मल्टीपल भी देखने को मिलेंगे। लेकिन जो एक्सट्रीम वाला होता है, जो सबसे हाईएस्ट वाला होता है ऊपर की लेवल में, वही ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी रहता है। बट उसमें भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं जो स्ट्रक्चर के हिसाब से, जो order block ऑर्डर फ्लो के अकॉर्डिंग होती है, वो मैं आपको आगे स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो हम जो सीख रहे हैं इसमें सबसे पहले कि imbalance क्या होता है।
imbalance आपको आइडेंटिफाई करना आ गया होगा, चाहे आपका बुलिश मार्केट हो चाहे आपका बेरिश मार्केट हो, हर एक चीज़ में सेम सिनेरियो रहता है। अगर हम बुलिश की बात करें यहाँ से तो ये भी आपका सेम सिचुएशन रहेगी, जैसे कि बुलिश वाली जो कैंडल है उनके बीच का जो imbalance है वो ये वाला है, राइट। मार्केट ने जब इधर ब्रेक किया है, break of structure down side में, तो हमें जो राइट वाली डायरेक्शन होती है, बेरिश वाली लेग होती है, उसमें आइडेंटिफाई करना होता है, बुलिश वाली में नहीं करना होता है। बुलिश वाली में हम जब करते हैं जब मार्केट बुलिश होती है और ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करे, तब जा कर के हमें बुलिश वाली में आइडेंटिफाई करना होता है। मैं आपको एक डायग्राम से दिखा दे रहा हूँ, तभी आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये हमारा बुलिश स्ट्रक्चर है, इसमें आप देख सकते हो जब मार्केट ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करती है, मार्केट ऊपर की तरफ रन करती है, तो जो हमें स्टेप फॉलो करनी है वो सेम है, बस चीज़ें थोड़ी सी डिफरेंट हो जाएंगी। पहले वाले में अगर मार्केट बेरिश होती थी तो हम कैंडल का लो पकड़ते थे, अब मार्केट बुलिश है तो कैंडल का हम हाई पकड़ेंगे। और इस वाले केस में देखेंगे अगर डायग्राम वन में तो हम बॉटम से स्टार्ट करेंगे तो कैंडल का जो हाई है वो यहाँ पे है और जो थर्ड कैंडल है उसका हमें लो पकड़ना है। तो इसके बीच में जो भी गैप होगा उसको हम imbalance बोलते हैं। ये जो गैप है इसके बीच में ये हमारा imbalance है, इसको शॉर्ट फॉर्म में आईएमबी भी बोलते हैं और आप चाहें तो इसको एफवीजी भी बोल सकते हो। Imbalance, inefficient price action, FVG, fair value gap, right. तो ये आपका प्रॉपर imbalance हो गया। और हम थर्ड कैंडल की बात करें और हम नेक्स्ट कैंडल की बात करें, इस कैंडल का हाई यहाँ पे है और थर्ड कैंडल का लो यहाँ पे है, जो कि आप देखोगे कि दोनों के दोनों आपस में फिल हो गए हैं, तो यहाँ पे कोई भी imbalance नहीं है। तो ये दोनों जो है फाइनली आपस में मीट हो गए हैं, दोनों ने एक दूसरे को मिटिगेट कर दिया है, तो यहाँ पे कोई भी imbalance नहीं है, ठीक है। ये आपका प्रॉपर imbalance है, यहाँ पे कोई imbalance नहीं है। अगर हम डायग्राम दो में देखें, यहाँ पे आपको imbalance बॉटम से स्टार्ट करोगे तो सबसे जो लोएस्ट कैंडल है वो ये है, क्योंकि इसने सबसे लोएस्ट कैंडल का लो बनाया है। तो ये वाला जो हाई है इसका हमें हाई पकड़ना है और थर्ड कैंडल का लो। तो यहाँ पे अगर इसको देखोगे तो ये भी आपका फिल हो चुका है, मिटिगेट हो चुका है, यहाँ पे कोई भी imbalance नहीं है। अब हम नेक्स्ट कैंडल पे जाते हैं तो आपका जो हाई है कैंडल का वो मार्क करना है और थर्ड कैंडल का लो जो कि यहाँ पे, अगर हम इसके बीच का एरिया मार्क करें तो कुछ इस टाइप से है, जो कि ये हमारा प्रॉपर imbalance है और इसको हम मार्क कर सकते हैं, ये बुलिश का है और मार्केट में जो भी रिएक्शन होगा वो इस लेवल से होने की ज़्यादा चांसेस रहेंगे, फिर मार्केट ऊपर जाएगा। और इस वाले केस में मार्केट यहाँ तक आएगी और उसके बाद में ऊपर जाएगी। ऐसा हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होता, क्योंकि ये कई सारी चीज़ें जो आपका पुल बैक होता है, एंट्री होती है, ये कई सारी चीज़ों के फैक्टर पे डिपेंड करती है। तो ये सिर्फ आपका imbalance है, क्योंकि imbalance का उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल रहता है। imbalance कहाँ पे है उसके बाद में ही हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं आपका order block कहाँ पे, आपका ऑर्डर फ्लो कहाँ पे और आपका एंट्री क्राइटेरिया कहाँ पे बन सकता है। तो अभी इसको थोड़ा सा लाइव मार्केट पे देख लेते हैं कि आपका स्ट्रक्चर की मैपिंग के बाद में imbalance कैसे आइडेंटिफाई करें और उसके बाद में हम देखेंगे कि order block कैसे आइडेंटिफाई करें और आपका ऑर्डर फ्लो कैसे आइडेंटिफाई करें। ये एक बुलिश स्ट्रक्चर है। मार्केट ने जब हायर हाई ब्रेक किया है तो मार्केट क्या करता है, अपना एक बुलिश स्ट्रक्चर कंफर्म करते हैं जो कि यहाँ पे है। अब ये बुलिश स्ट्रक्चर हो गया, उसके बाद में ही जा कर के हमको imbalance आइडेंटिफाई करना होता है, चाहे आपका चाहे आपका बुलिश मार्केट हो या आपका बेरिश मार्केट हो। यहाँ पे मार्केट ने जैसे स्ट्रक्चर ब्रेक किया तो हमारा जो हायर हाई है वो कब कंफर्म होता है, जब मार्केट फर्स्ट इंटरनल लो ले लेता है जो कि यहाँ पे है, और मार्केट ने इसको लिया यहाँ पे आकर के। हमें यहाँ पे imbalance आइडेंटिफाई नहीं करना है, इसकी कोई नीड भी नहीं है क्योंकि ये हमारे काम का नहीं है। हालांकि ये imbalance है बट इसको हम यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि इसकी कोई नीड नहीं है। जहाँ पे हमें नीड है सिर्फ वहाँ पे करेंगे। और imbalance हम जो आइडेंटिफाई करेंगे वो सबसे पहले आपको सबसे पहले आपको इंड्यूसमेंट आइडेंटिफाई करना होगा। मार्केट ने स्ट्रक्चर ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद में ये हमारा फर्स्ट इंटरनल लो है जो कि मार्केट ने कुछ इस टाइप से दिया, और उसके बाद क्या करता है मार्केट इसको ब्रेक करेगा, तब जाकर के ये हमारा हायर हाई कंफर्म होता है। और उसके बाद में ही जाकर के हमको उसको आइडेंटिफाई करना है कि आपका imbalance कहाँ पे है। imbalance आपका यहाँ भी है बट ये आपका काम का नहीं है। आपका जहाँ पे काम का है सिर्फ वही पॉइंट पे आप मार्क करोगे तो ज़्यादा सही रहेगा। ये आपका आइडेंटिफाई करने का इसका कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। तो हमें सबसे पहले आपका इंड्यूसमेंट आइडेंटिफाई करना है जो कि यहाँ पे इस लेवल पे ये हमारा हो गया इंड्यूसमेंट। और इंड्यूसमेंट होने के बाद में हमें आइडेंटिफाई करना होगा कि हमारा इंड्यूसमेंट के, कि हमारा imbalance कहाँ पे है, क्योंकि इंड्यूसमेंट के नीचे ही आइडेंटिफाई करोगे तो आपको ईजिली मिल जाएगा और वही आपके काम का होगा। अब हमें बॉटम से पकड़ना है, जो आपका हायर लो बना था येलो पॉइंट, वहाँ से स्टार्ट करनी है और देखना है कि मार्केट ने कहाँ पे गैप दिया है जहाँ पे हम उसको आइडेंटिफाई कर सकें एज अ ऑर्डर फ्लो, जहाँ पे उसको आइडेंटिफाई कर सकें as a F V G, fair value gap, inefficient price action और imbalance. ये सारे नाम एक ही हैं और काम भी इनका एक ही है, ठीक है। तो यहाँ बॉटम से अगर हम स्टार्ट करें इसको तो देखेंगे कि ये जो कैंडल है ब्लैक कैंडल, इसका अगर हम हाई मार्क करें, क्योंकि मार्केट जो आपकी बुलिश गई है तो हमको क्या है हाई मार्क करना है। ये आपको हाई मार्क करना है कुछ इस टाइप से, और इसका मैं कलर थोड़ा सा शार्प कर दे रहा हूँ ताकि आपको क्लीन दिखे, राइट। तो ये जो कैंडल है इसका हाई यहाँ पे है। अब हमें नेक्स्ट जो कैंडल होती है थर्ड कैंडल, उसका हमें लो मार्क करना होता है। अगर मैं उस कैंडल का लो मार्क करूँ तो यहाँ पे है। अब ये क्या हुआ, इन दोनों के बीच का क्या है, ये गैप है, इसको ही बोलते हैं imbalance. ये बुलिश मार्केट में हुआ है। अगर हम इससे ऊपर की बात करें कि हमारा imbalance और कहाँ पे है, अगर हम इस वाली कैंडल का बात करें जो कि हाई कैंडल है ये वाला, राइट। अब ये हम बात करें और थर्ड कैंडल का हमें लो पकड़ना होता है, क्योंकि नेक्स्ट कैंडल का हाई और थर्ड कैंडल का लो जो कि यहाँ पे है, राइट। तो ये वाला क्या हुआ, ये मार्केट ने इसको मिटिगेट कर दिया है यहाँ पे।
मिटिगेट का मतलब क्या होता है, मार्केट ने इसको फिल कर दिया है, ये यहाँ पे पहले ही इसको फिल कर दिया, तो ये वाला जो imbalance है ये हमारे काम का नहीं है। और इससे पहले अगर आप देखोगे इंड्यूसमेंट से सिर्फ एक ही imbalance है जो आपके काम का है, मार्केट ने उसी को टैप किया और मार्केट ने यहीं से रिएक्शन दिया और मार्केट यहीं से ऊपर गई है। और काफ़ी लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आता होगा, आपके दिमाग में हो सकता है क्वेश्चन आता हो कि आपने ये वाला order block के, हो सकता है हो सकता है आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आता हो कि ये कैंडल है और ये वाला लो है, इसके बीच में भी तो गैप है, इसको क्यों imbalance नहीं मार्क कर सकते। इसको इसलिए imbalance मार्क नहीं कर सकते क्योंकि जो कैंडल है हमारी नेक्स्ट जो बुलिश कैंडल है उसके बीच में ये बना है, इसने किसी भी कैंडल का हाई या लो ब्रेक नहीं किया। ये एक माइनर सा, आप कह सकते हो एक माइनर सा पुल बैक है, एक कैंडल के बीच की रेंज है, तो उसमें हमें कोई भी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती। आपको जनरली एक्चुअल कैंडल का आइडेंटिफाई करना होता है आपका हाई लो, और उसके बेसिस पे ही हम उसको imbalance मार्क करते हैं, क्यों-, क्योंकि ये सब आपका इंटरनल रेंज होती है बिटवीन this candle high और लो, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें मार्क करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर ये कैंडल प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक कर देता, इस वाली बुलिश कैंडल का लो ब्रेक करती और मार्केट ऊपर जाती, तो हम यहाँ पे इसका imbalance जो है वो मार्क करते और ये वैलिड भी बन जाता। बट यहाँ पे इसीलिए वैलिड नहीं है क्योंकि अगर आप कैंडल बाई कैंडल मार्क करोगे तो भी आपको ईजिली समझ में आ जाएगा, ये कैंडल का हाई, थर्ड कैंडल का लो और नेक्स्ट कैंडल का हाई, थर्ड कैंडल का लो, कुछ इस टाइप से। तो ये दोनों तो आपके फिल हो गए, राइट। अब ये वाला आपका अनफिल्ड है जो कि यहाँ पे, और मार्केट ने इसी को फिल किया और मार्केट यहीं से ऊपर गई है और भी ज़्यादा ऊपर गई है। और इसी तरीके से आपका बुलिश कंडीशन में मार्केट में काम करता है फेयर वैल्यू गैप। अब हम समझते हैं कि बेरिश मार्केट में ये कैसे काम करता है और उसको कैसे करके आइडेंटिफाई करें। ये आपका बेरिश मार्केट है और मार्केट यहाँ पे लोअर लोस क्रिएट कर रहा है और मार्केट नीचे की तरफ मूव कर रहा है। तो सबसे पहले तो आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि आपका स्ट्रक्चर क्या कह रहा है। आपका स्ट्रक्चर अगर बेरिश है तो आपको क्या करना है, मार्केट में जो भी कैंडल का हाई बना है वहाँ से स्टार्ट करना है ना। सबसे पहले तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपका स्ट्रक्चर किस साइड में है, मार्केट बुलिश है या बेरिश है। अगर बेरिश है तो कैंडल के लो से स्टार्ट करना है, अगर बुलिश है तो कैंडल के हाई से स्टार्ट करना है। मार्केट ने यहाँ पे स्ट्रक्चर ब्रेक किया जो कि हमारा कंफर्म ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, और उसके बाद में हमें आइडेंटिफाई करना है कि आपका इंड्यूसमेंट कहाँ पे है। तो इस वाले फेज में अगर आप देखोगे तो आपका जो इंड्यूसमेंट होता है वो आपका फर्स्ट इंटरनल हाई होता है बेरिश मार्केट में, जो कि यहाँ पे है, राइट। ये आपका फर्स्ट इंटरनल हाई है और इसको ही हम बोलते हैं इंड्यूसमेंट। मार्केट ने जैसे ही इसको लिया उसके अब अभी हमें imbalance देखना है, इससे नीचे हमें imbalance नहीं देखना है। और इसी को लेने के बाद मार्केट में लोअर लो कंफर्म होता है, मार्केट में एक पुल बैक होता है, तभी जाकर के स्ट्रक्चर काम करता है। मार्केट ने जैसे ही इस इंड्यूसमेंट को लिया, अब हमें आइडेंटिफाई करना है कि आपका imbalance कहाँ पे, इससे अब अब देखना है। तो हम सबसे पहले टॉप से स्टार्ट करेंगे कि आपका कहाँ पे है imbalance. अगर हम टॉप से बात करें तो ये कैंडल का आपका लो जो कि यहाँ पे है और नेक्स्ट कैंडल का हाई जो कि यहाँ पे है। अगर मैं इसको जूम करूँ थोड़ा सा तो आप देखोगे कि कुछ इस टाइप से बना है जो कि बहुत ही रेयर है इस टाइप से। ये जो आपका माइनर सा imbalance क्रिएट हुआ है ये भी आपका वैलिड imbalance है।
अगर हम नीचे कैंडल की बात करें, उससे नीचे वाली कैंडल, तो उसका अगर हम लो मार्क करें जो कि यहाँ पे है, और थर्ड कैंडल का हाई जो कि यहाँ पे, ये भी आपका imbalance है। और नेक्स्ट कैंडल की बात करें जो कि यहाँ पे है, और थर्ड कैंडल का लो, सॉरी थर्ड कैंडल का हाई, ये भी आपका imbalance है, राइट। तो मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट यहाँ पे imbalance क्रिएट कर रहा है। और नेक्स्ट अटेम्प्ट में बात करें तो मार्केट का लो यहाँ पे है, हाई यहाँ पे है, मार्केट ने इसको फिल कर दिया है, ये आपका फिल हो गया। और उसके बाद में देखोगे ये सारे जितने भी, ये जितने भी बाद में imbalance क्रिएट हुआ ये सारे फिल हो गए, राइट। ये पुल बैक गया, <clears throat> इसमें हमें यहाँ से ये पुल बैक गया, इसमें हमें कुछ भी आइडेंटिफाई नहीं करना है। आपका मार्केट जब बेरिश आने लगेगा तभी जा करके हम उसमें imbalance आइडेंटिफाई करेंगे, जो कि पहला imbalance आप देखोगे यहाँ पे है, राइट। तो ये आपका पहला imbalance है। और दूसरा imbalance आपको कहाँ पे आइडेंटिफाई करना है, आप देखोगे ये आपका पहला imbalance हो गया। और दूसरा imbalance आपका इस लो से लेकर के थर्ड कैंडल हाई तक, जो कि यहाँ पे मार्केट ने फिल भी किया है, राइट। और नेक्स्ट अटेम्प्ट में अगर आप देखोगे ये सारे imbalance यहाँ पे क्रिएट हुए, बट आपको कौन सा ये सारे यहाँ पे imbalance बने जो कि इस टाइप से हैं, करेक्ट। अगर हम स्टार्टिंग से बात करें, टॉप से बात करें, यहाँ से लेकर के यहाँ तक के बीच में कितने सारे imbalance यहाँ पे बने और मार्केट ने इंड्यूसमेंट लेने के बाद में ही मार्केट नीचे आती है। मार्केट ने इस वाले imbalance को, मार्केट ने इस वाले imbalance को ही टैप किया और उसके बाद मार्केट नीचे गई। और मार्केट ने इस वाले imbalance को ही क्यों टैप किया, इसका भी रीज़न होता है, वो अभी हम सीखेंगे। इसके बाद में जो नेक्स्ट स्टेप है आपका ऑर्डर फ्लो और order block, अभी आपको सिर्फ imbalance को आइडेंटिफाई करना सीख रहा है। और उसके बाद में क्या हुआ, मार्केट ने अगेन ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया। इसके बाद में कुछ भी imbalance यहाँ पे बनता है आपके किसी काम का नहीं है। आपका मार्केट ने जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करेगा, मार्केट इंड्यूसमेंट लेगा, उसके बाद में ही आपको imbalance को आइडेंटिफाई करना है। अगर हम इस वाले केस में बात करें, आपका जो imbalance है वो कहाँ पे बनेगा, तो सबसे पहले हम लोअर लो आइडेंटिफाई करेंगे, वो आपका होगा इंड्यूसमेंट लेने के बाद में, जो कि यहाँ पे है। अब हमें आइडेंटिफाई करना होगा टॉप से लेकर के बॉटम तक, यहाँ तक इंड्यूसमेंट तक, कि आपका imbalance कहाँ पे है। अगर मैं स्टार्टिंग से बात करूँ बॉटम से, तो यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई भी गैप नहीं दिख रहा है, सारे गैप फिल हुए दिख रहे हैं, यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं है। और काफ़ी लोग इसको मार्क करेंगे कि ये आपका imbalance है, बट रियलिटी में ये आपका imbalance नहीं है। क्यों? क्योंकि इस कैंडल ने प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक नहीं किया, ये सिर्फ एक इनसाइड बार है। एक इस कैंडल जो एक्चुअल कैंडल है वो आपकी ये वाली है जो ऊपर की तरफ गई है और नीचे आई है, और जिसका लो आप देखोगे वो यहाँ पे है, और जो थर्ड कैंडल है उसका हाई यहाँ पे मार्केट ने इसको भी फिल कर दिया है, राइट। तो मार्केट में ये जो होता है हमारा imbalance होता है, इस टाइप से मार्केट हमारी काम करती है। और यहाँ पे फिल करने के बाद मार्केट नीचे आई और ये बाकी कुछ भी यहाँ पे क्रिएट नहीं किया और मार्केट में इंड्यूसमेंट लेने के बाद नीचे आ गई। अगेन नेक्स्ट अटेम्प्ट में क्या हुआ, मार्केट ने सेम स्टोरी यहाँ पे रिपीट की, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया। ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद में क्या होता है, मार्केट को चाहिए इंड्यूसमेंट, और इंड्यूसमेंट कहाँ पे है आपका, इस वाले पॉइंट पे, यहाँ पे, राइट, क्योंकि यही वो वैलिड पुल बैक है। अब मार्केट ने जैसे ही इस इंड्यूसमेंट को लिया, हमें आइडेंटिफाई करना होता कि हमारा imbalance कहाँ पे है। अब हमें क्या करना होगा, टॉप से स्टार्ट करना होगा, जो सबसे लोएस्ट कैंडल है ये वाली और यहाँ पे, राइट। ये आपके बीच का जो गैप है ये आपका imbalance हो गया। मैं इसको स्क्रॉल कर दूंगा और नेक्स्ट जो आपका पॉसिबल imbalance है वो इस कैंडल से लो का और यहाँ तक, राइट, ये आपका imbalance है। क्योंकि ये सब जो क्रिएट हुए हैं दो imbalance, ये आपके क्रिएट हुए हैं आपके इंड्यूसमेंट के बाद में, और इंड्यूसमेंट के बाद में जो भी imbalance क्रिएट होता है उसकी अपनी एक वैल्यू होती है, वही आपके काम करते हैं। ये आपका नेक्स्ट imbalance हो गया, इससे नीचे वाला फील्ड हो गया। तो ये तीन imbalance इसमें क्रिएट हुए हैं। अब कौन सा imbalance काम करेगा ये हम समझेंगे ऑर्डर फ्लो और order block से। तो ये सिर्फ आपको आइडेंटिफाई करना था कि आपको कैसे करके imbalance को आइडेंटिफाई करते हैं और मार्केट उस पर कैसा बिहेव करता है। तो अब सीखते हैं कि order block क्या होता है। order block वो कैंडल होती है जहां से मार्केट में मोमेंटम आता है बुलिश साइड में और बेरिश साइड में। ये जो दो डायग्राम आप देख रहे हो ये बुलिश मार्केट के हैं। जब मार्केट ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करता है, मार्केट में जब स्ट्रक्चर कंटिन्यूएशन करता है या फिर रिवर्सल करता है, तो मार्केट में एक लास्ट कैंडल ऐसी होती है जहां से मार्केट में मोमेंटम आता है फॉर सेल और फॉर बाय। इस मार्केट में अगर आप देखोगे, मार्केट ने जैसे ही इसको ब्रेक किया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, तो हमें क्या करना होगा, इसमें last selling candle before the buy, मतलब उल्टी कैंडल आपको देखनी है। अगर मार्केट बुलिश है तो आपको सेल वाली कैंडल देखनी है जहां से मार्केट में मोमेंटम आया है। अगर हम इस वाले फेस में अगर बात करें तो जो लास्ट वाली कैंडल है जहां से मोमेंटम आया है वो आपकी बॉटम पे है, last selling candle before this buy, क्योंकि मोमेंटम जो आया वो इसी कैंडल के बाद आया है और इसी पूरे कैंडल को हम बोलते हैं order block. अगर हम इसको मार्क करेंगे तो ये कुछ इस टाइप से मार्क होगा और ये हमारा order block हो जाएगा। लेकिन इसमें दो कंडीशन होती हैं। पहली कंडीशन ये है कि कैंडल का कलर इसमें कोई मैटर नहीं करता, ये आपकी बेरिश भी हो सकती है, बुलिश भी हो सकती है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये मैं अभी बताऊंगा। और जो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें होती है वो आपका होता है imbalance. इसमें imbalance होना प्रॉपर कंपलसरी है, तभी जाकर के हमारा वैलिड order block क्रिएट होता है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे कि ये जो कैंडल हाई है, जो कि इसका यहाँ पे हाई है, और उसके बाद में क्या हुआ, नेक्स्ट कैंडल का लो यहाँ पे, यानी कि इन दोनों कैंडल के बीच में गैप है जो कि कुछ इस टाइप से क्रिएट हो रहा है, राइट। तो ये क्या है, ये आपका imbalance है। imbalance होना ज़रूरी है, तब जा कर के हमारा order block जो है कंप्लीट बनता है और ये हमारा अनमिटिगेटेड order block होता है। क्यों? क्योंकि मार्केट ने इसको मिटिगेट नहीं किया है, कैंडल ने इसको मिटिगेट नहीं किया है। जैसे कि अगर मार्केट यहाँ आकर के इसको ऐसे कर देती, राइट, या फिर ये वाली जो कैंडल का बिक है वो कुछ इस टाइप से होता और यहाँ पे कोई भी imbalance नहीं होता, तो ये जो आपका order block है वो आपका वैलिड नहीं रहता और ये आपका इनवैलिड हो जाता। ये ऑलरेडी मिटिगेट हो गया, इस कैंडल ने कर दिया और इस order block का अब कोई काम नहीं होता। इसकी जो प्रोबेबिलिटी होती है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। और नेक्स्ट अटैम्प्ट में क्या हुआ, मार्केट ने इस कैंडल का जो हाई है हम देखेंगे, जो नेक्स्ट कैंडल है वो यहाँ पे है और इस कैंडल का लो यहाँ पे।
तो अब क्या करेंगे हम, यहाँ पे जो करेंगे, आपका जो order block है वो यहाँ से शिफ्ट हो जाएगा इस वाली कैंडल पे, कुछ इस टाइप से, राइट। तो ये जो हमारा तरीका होगा order block का, ये एक वैलिड तरीका होता है और इसी टाइप से हमको order block आइडेंटिफाई करना है। imbalance का होना कंपलसरी है, तब जा करके हमारा order block जो होता है वो वैलिड होता है। जैसा कि मैंने बताया, कैंडल कलर जो है आपका मैटर नहीं करता, आपका बुलिश भी हो सकता है, बेरिश भी हो सकता है, बट हमको वो पॉइंट देखना होता है जहाँ से मार्केट में मोमेंटम आया है, right. Most of the time आपको सेम कैंडल ही मिलेगी, लाइक बेरिश कैंडल ही मिलेगी जब मार्केट बुलिश है, बट कभी-कभी ऐसा होता है कि मार्केट में ये वाली सिचुएशन हो जाती है, तो आपको कुछ इस टाइप से अपना order block जो है वो अब डायग्राम दो पे आ जाते हैं। ये आपका जो सेकंड वाला डायग्राम है, जैसे ही मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, यहाँ पे आप देखोगे कि आपको लास्ट सेलिंग कैंडल देखनी है बिफोर this bye. तो इसमें अगर आप order block मार्क करोगे तो कैसे करके करोगे, मोस्ट ऑफ द टाइम ये आपका लास्ट सेलिंग कैंडल है, राइट। तो जनरली लोग इसको इस तरीके से मार्क करते हैं, बट आपको उस तरीके से मार्क नहीं करना, ये आपका वैलिड order block नहीं है। उसका रीज़न पहली बात ये है कि इस कैंडल का लो इसने ब्रेक कर दिया है, तो अब जो लास्ट सेलिंग कैंडल है एक्चुअल वाली है वो आपकी ये है, क्योंकि मार्केट ने प्राइस नीचे तक यहाँ से यहाँ तक आया है कि इस वाले पॉइंट को ब्रेक किया है, राइट। तो मार्केट में ये नहीं कि सिर्फ यहीं तक प्राइस आया और मार्केट यहाँ से ऊपर गई है, नहीं, मार्केट जो आपकी है वो यहाँ से जाने के बाद नीचे भी और नीचे गई है। तो जो एक्चुअल में आपकी लास्ट सेलिंग कैंडल है वो ये वाला जोन है यहाँ पे, राइट। ये आपकी लास्ट सेलिंग कैंडल है और उसके बाद मार्केट ऊपर गई है। इसमें कलर का कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ता, कलर आपका मैटर नहीं करता। जैसे कि मैंने बताया इस वाली कंडीशन में आपका ये order block है, अगर यही बिक ऊपर हो जाती है तो ये आपका बॉटम वाला order block वैलिड हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। इस वाली कंडीशन में सेम चीज़ हुई, मार्केट नीचे आई लेकिन आपका बेरिश कैंडल नहीं है यहाँ पे, सिर्फ बुलिश कैंडल है, बट ये आपका order block का काम करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर आपको imbalance देखने को मिल रहा है, राइट, प्रॉपर imbalance है और यही आपकी कैंडल है और मार्केट ऊपर गई। मार्केट इसमें क्या है, इन फ्यूचर नीचे आएगी और यहाँ से ऊपर जाएगी, सेम चीज़ यहाँ पे और उसके बाद ऊपर जाएगी। उस केस में आपके इस order block को टैप करें या ना करें ये मैटर नहीं करता है। तो इस तरीके से आप order block को आइडेंटिफाई कर सकते हो। अगर मार्केट में प्रॉपर imbalance है, कैंडल का कलर कैसा भी है वो फ़र्क नहीं पड़ता, वो आपका प्रॉपर order block क्रिएट हो जाएगा। अगर मार्केट में प्रॉपर imbalance नहीं है तो वो आपको चेक करना होगा, नेक्स्ट कैंडल की तरफ हमें मूव करना होगा और वही हमारा जो होगा नेक्स्ट आपका order block बन जाएगा, जो कि कुछ इस टाइप से बनेगा आपका order block, राइट। ये आपका बुलिश order block होता है और सेम स्टोरी आपकी बेरिश मार्केट में होती है। जो लास्ट बाइंग कैंडल होती है बिफोर द ड्रॉप, वो आपका हो जाता है बेरिश order block, राइट। तो अभी हम चार्ट से समझेंगे, डायग्राम से समझेंगे, फिर थोड़ा और क्लियर हो जाएगा। अगर इस डायग्राम में हम देखेंगे जो कि बेरिश मार्केट है, मार्केट ने जैसे स्ट्रक्चर ब्रेक किया, ब्रेक होने के बाद में इंड्यूसमेंट लेती है मार्केट और उसके बाद में किसी particular order block order flow पे टैप करती है, मार्केट उसके बाद नीचे जाती है। लेकिन हम समझ रहे हैं कि आपका order block कहाँ पे है। order block वो कैंडल होती है जहाँ से मार्केट में मोमेंटम आया होता है, तो वो कहाँ पे आपका टॉप पे एक ये दो पॉइंट है, ये दो पॉइंट है जहाँ से मार्केट में एक्चुअल मोमेंटम आया, इस वाले पॉइंट से और इस वाले पॉइंट से। तो हमको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना होगा आपका वैलिड order block. अगर हम टॉप की बात करें तो आपका जो लास्ट सेलिंग कैंडल है, सॉरी लास्ट बाइंग कैंडल है बिफोर the drop, तो वो आपका ये वाला कैंडल है, क्योंकि ये मार्केट गई ऊपर, लेकिन इस कैंडल को भी इस वाली कैंडल ने ब्रेक कर दिया, इस ब्लैक कैंडल ने। और जो ब्लैक कैंडल है डार्क ब्लैक, ये आपकी बेरिश कैंडल है, और जो हल्की हल्की वाइट कैंडल है ये आपकी जो है बुलिश कैंडल है। तो इसमें जो आपका order block बनेगा वो यहाँ पे बनेगा, जो कि एक्सट्रीम पे है, कुछ इस टाइप से, राइट। ये आपका order block बन जाएगा और इसको बोलेंगे बेरिश order block, राइट। अब क्या होगा, मार्केट में नेक्स्ट मूव कहाँ से आया, कहाँ से मार्केट में मोमेंटम आया, जो कि इस पॉइंट से आया। अगर हम इस पॉइंट से मार्क करेंगे, जो कि ये आपकी लास्ट सेलिंग कैंडल है जो कि यहाँ पे बनी, क्योंकि एक्चुअल मोमेंट यहीं से स्टार्ट हुआ है। बट इस कैंडल में क्या हुआ दिक्कत कि जो नेक्स्ट कैंडल है उसने इसका लो ब्रेक कर दिया और यहाँ पे प्रॉपर imbalance क्रिएट नहीं हो पाया, जिसकी वजह से हम क्या करेंगे, इस कैंडल का हम order block जो है वो मूव कर लेंगे कुछ इस टाइप से इस वाले पॉइंट पे, राइट। अब इसको हम एक्सटेंड कर देंगे, ये आपका नेक्स्ट order block होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर imbalance भी है और ये जो कैंडल है ये आपका इनसाइड बार है, ये आपका बेरिश order block है, लास्ट बाइंग कैंडल है बिफोर this drop, right, क्योंकि मोमेंटम आपका यहीं से स्टार्ट हुआ है। अब इससे नीचे अगर थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आप देखोगे एक नया order block यहाँ पे क्रिएट हुआ है, जो कि इस वाले पॉइंट पे है, यहाँ पे, राइट। अब क्या हुआ, ये वाला जो order block है ये क्यों वैलिड है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर imbalance है, जो कि ये लो है और ये वाला हाई, ये आपका प्रॉपर imbalance हो गया और ये आपका नया order block है। तो इस वाले केस में अगर आप देखोगे तीन order block यहाँ पे क्रिएट हुए हैं और इसी तरीके से हमको उनको आइडेंटिफाई करना है। अब आते हैं नीचे वाले पोर्शन में, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कोई भी एक ऐसा order block नहीं है जो कि अनमिटिगेटेड हो। सारे order block, सारी कैंडल स्टिक जो हैं वो सारी की सारी मिटिगेट हो चुकी हैं। यहाँ से आप देखोगे तो सारी कैंडल स्टिक मिटिगेट हो चुकी हैं। तो यहाँ पे कुछ भी ऐसा अनमिटिगेटेड नहीं है, सिर्फ ये तीन कैंडल स्टिक थी जो आपकी अनमिटिगेटेड थी, इनको हमने मार्क कर लिया। यहाँ पे अभी आपको एंट्री नहीं बता रहे हैं, एंट्री नहीं सिखा रहे हैं, ये हम सीखेंगे कि आने वाले पार्ट्स में कि हम कैसे करके इन एरिया को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मार्केट में कैसे करके एंट्री लें, किस पॉइंट पे कौन सा वैलिड है, राइट। सेम चीज़ें आपकी यहाँ पे हुई, मार्केट ने जैसे ही इसको ब्रेक किया स्ट्रक्चर, और ब्रेक होने के बाद में आपको इंड्यूसमेंट का वेट करना है और उसके बाद में देखना है कि आपका अनमिटिगेटेड कैंडल कहाँ पे है जहाँ से मार्केट में मोमेंटम आया है। और कभी भी ये मिस्टेक नहीं करना है कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने से पहले पहले आपको यहाँ पे कोई भी order block आइडेंटिफाई करना हो। लाइक यहाँ पे देख लिया आपने कि imbalance है सब कुछ, क्योंकि इसने ब्रेक नहीं किया स्ट्रक्चर, तो आप यहाँ से इसको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, इसको नहीं कर सकते मार्क। क्यों?
क्योंकि मार्केट में अभी स्ट्रक्चर ब्रेक नहीं हुआ है। ब्रेक होने के बाद में ही आपको आइडेंटिफाई करना है, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर के बाद में ही आपको order block imbalance आइडेंटिफाई करनी है। अब जैसे ही मार्केट ने नीचे की तरफ स्ट्रक्चर ब्रेक किया और ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद में जनरली हम वेट करते हैं कि मार्केट हमारा जो है इंड्यूसमेंट ले, इंड्यूसमेंट लेने के बाद में ही हम उसको आइडेंटिफाई कर पाते हैं क्लियरली कि हमारा imbalance कहाँ पे, हमारा order block कहाँ पे। अगर इस वाले केस में हम देखेंगे तो हमारा जो imbalance है, इस वाले केस में अगर हम देखेंगे तो आपका जो फर्स्ट हाई है वो आपका होता है इंड्यूसमेंट इंटरनल हाई, और उसके अबव ही आपको imbalance देखना है, उसके अबव ही आपको order block देखना है। तो मार्केट में जो मोमेंटम आया वो टॉप से लेकर के यहाँ बॉटम तक आया है। अगर हम इन दोनों केसेस में यहाँ से यहाँ तक देखेंगे तो कहाँ कहाँ पे imbalance है और कहाँ की पॉसिबिलिटी है कि मार्केट वहाँ पे जा सकता है और कहाँ पे आपका order block क्रिएट हुआ है, क्योंकि imbalance के बाद ही आपका order block बनता है, क्योंकि बिना imbalance के आपका जो order block है वो अधूरा होता है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे सबसे जो टॉप वाली कैंडल है वो यहाँ पे है, जो कि लास्ट बाइंग कैंडल है और बिफोर this drop. But ये कैंडल हम मार्क नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि इस कैंडल को ऑलरेडी यहाँ से मिटिगेट कर दिया है। तो ये जो आपकी कैंडल है, ये जो कैंडल है आपकी वो मिटिगेट ऑलरेडी हो चुकी है, तो इस वाले जोन को हम इसमें मार्क नहीं करेंगे, ये आपका वैलिड नहीं है। और नेक्स्ट अगर आप नीचे की तरफ थोड़ा स्क्रॉल करोगे, जो भी कैंडल्स इस यहाँ पे बनी है सारी मिटिगेट हो चुकी है यहाँ पे, राइट। अगर हम यहाँ से देखें तो लास्ट वाली जो बाइंग कैंडल है वो यहाँ पे है, ये वाली कैंडल भी यहाँ पे मिटिगेट हो चुकी है, राइट। तो यहाँ से यहाँ तक सब कुछ मिटिगेट हो चुका है। अभी हम थोड़ा सा और स्क्रॉल करते हैं, डाउन साइड में आते हैं, देखते हैं तो आपका जो लास्ट वाली जो कैंडल है वो ये वाली है, जहाँ पे आपको प्रॉपर imbalance भी देखने को मिलेगा कुछ इस टाइप से, करेक्ट। और यही आपका जो एरिया है वो आपका वैलिड है फॉर the cell. क्यों? क्योंकि इस वाले केस में अगर आप देखोगे माइनर सा यहाँ पे imbalance क्रिएट हुआ है, जो कि लो यहाँ पे, राइट, और इस कैंडल का हाई यहाँ पे है। ये जो कैंडल्स का हाई लो है, इसके बीच का जो गैप है वही आपका imbalance होता है, और उसके अबव जो कैंडल होती है वही आपका प्रॉपर लाइक order block होता है, क्योंकि ये सारी मिटिगेट हो चुकी हैं और ये आपका अनमिटिगेटेड है। मार्केट ने टैप किया, उसके बाद नीचे गई। सेम चीज यहाँ पे हुई, मार्केट ने जैसे ही ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, आपको फर्स्ट इंटरनल हाई देखना है जो कि एज अ इंड्यूसमेंट काम करता है। अगर हम इसमें एज अ इंड्यूसमेंट की बात करें तो यहाँ पे है। अब ये इंड्यूसमेंट के बाद देखना होगा कि मार्केट में कहाँ कहाँ से ड्रॉप आया है। अगर हम टॉप की बात करें तो लास्ट वाली जो कैंडल है बुलिश कैंडल, वो ये वाली है, बट ये वाली हम मार्क नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इस कैंडल को ब्रेक किया है इस वाले लो ने, तो हम इसको एक्सटेंड कर लेंगे यहाँ पे, और इस वाली को भी हम मार्क नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि इस वाली कैंडल का हाई जो है वो नेक्स्ट कैंडल ने मिटिगेट स्वीप कर दिया है। तो इस केस में क्या करेंगे, हम अपने जो order block है उसको एक्सटेंड कर लेंगे यहाँ पे, राइट। ये आपका इस टाइप से हो जाएगा और यहाँ अब इसको हम थोड़ा सा एक्सटेंड कर देंगे तो एक्चुअल जो आपका order block बना वो ये वाली कैंडल बना है। कैंडल का कलर आपको मैटर नहीं करता, आपका बुलिश भी हो सकता है, बेरिश भी हो सकता है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे आपको प्रॉपर imbalance देखने को मिल रहा है कुछ इस टाइप से, राइट। तो ये वाला जो order block है आपका एक्सट्रीम order block बोलते हैं, और इससे नीचे के जो भी order block बनते हैं उनको हम डिसीजनल order block बोलते हैं, क्योंकि उनकी जो प्रोबेबिलिटी होती है वो कम होती है और जो एक्सट्रीम वाला होता है उसकी हाई प्रोबेबिलिटी होती है। और जो एक ही order block बनता है एक्सट्रीम और डिसीजनल, तो उसकी भी बहुत ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी होती है, क्योंकि आपके पास में सिर्फ एक ही ऑप्शन होता है जो कि यहाँ पे, राइट। अगर इससे थोड़ा सा डाउन साइड में आए, यहाँ पे अगर हम मार्क करें आपका order block, तो ये वाली आपकी लास्ट बाइंग कैंडल है बिफोर this top, तो ये आपका एक्चुअल order block होगा। क्यों? क्योंकि इस कैंडल के बीच में अगर आप देखोगे प्रॉपर imbalance है जो कि यहाँ पे, राइट। तो ये आपका प्रॉपर imbalance है, ये आपकी last buying candle before this top, और ये सारा कुछ मिटिगेट हो चुका है और इनकी ज़रूरत भी नहीं, क्योंकि ये सब इंड्यूसमेंट से पहले की थी, इंड्यूसमेंट के बाद ही ज़रूरत पड़ेगी। तो इंड्यूसमेंट के बाद सिर्फ यही दो order block हैं जो फ्यूचर में काम आ सकते हैं, जहाँ से मार्केट रिएक्ट करेगी और मार्केट यहाँ से टैप किया और मार्केट ने रिएक्शन दिया। और दूसरा ये वाला, तो ये जो पहला वाला है ये आपका डिसीजनल है और ये आपका एक्सट्रीम है। काम दोनों करते हैं बट ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप order block को आइडेंटिफाई कर सकते हो और इसी तरीके से आप imbalance को आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो अब बात करते हैं कि ऑर्डर फ्लो के बारे में। ऑर्डर फ्लो क्या होता है? ऑर्डर फ्लो वो एरिया होता है जहाँ से मार्केट में एक मोमेंटम आता है for buy and then market नीचे की तरफ ड्रॉप होता है, एक शॉर्ट टर्म के लिए पुल बैक आता है और फिर मार्केट कंटिन्यूशन नीचे जाता है या फिर रिवर्सल करता है, उसको हम बोलते हैं ऑर्डर फ्लो। अगर हम डायग्राम से समझें, इस पहले वाले डायग्राम में, तो last buying move before the drop कहाँ पे है आपका, ये वाला पोर्शन है, इसको हम जनरली ऑर्डर फ्लो बोलते हैं। अगर हम इससे नीचे वाले को स्क्रॉल करें, ये आपका ऑर्डर फ्लो है, यानी कि जो आपके पुल बैक होते हैं वो आपका ऑर्डर फ्लो का काम करते हैं। और यही चीज़ें आपकी बुलिश मार्केट में भी काम करती हैं, बेरिश मार्केट में भी काम करती हैं। बट इसमें क्या होता है, आपका स्ट्रक्चर ब्रेक होना कंपलसरी होता है, क्योंकि ये सारी चीज़ें अप्लाई होती हैं स्ट्रक्चर ब्रेक होने के बाद में। उससे पहले कुछ भी अप्लाई नहीं करना होता है, चाहे आपका order block हो, imbalance हो, चाहे आपका ऑर्डर फ्लो हो। ये सब चीज़ें जब भी अप्लाई होंगी जब आपका स्ट्रक्चर ब्रेक होगा। उसके बाद में आपको ऑर्डर फ्लो देखना होगा कि आपका ऑर्डर फ्लो किधर है, और उससे पहले आपको देखना होगा inducement, inducement, order flow and then order block and then entry. तो एंट्री से पहले हम समझ लेते हैं कि आपका ऑर्डर फ्लो क्या होता है, वो कैसे काम करता है, और एंट्री वाला जो पार्ट होता है वो बाद में आएगा और वो इतना इंपॉर्टेंट अभी नहीं है, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपकी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये जब चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, आपका एंट्री ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा जो फोकस करना है आपको इन्हीं पार्ट्स पे करना है, आपका स्ट्रक्चर मैपिंग, आपका order block, imbalance और आपका ऑर्डर फ्लो, राइट। तो स्ट्रक्चर जैसे ही ब्रेक होता है हमें देखना होता है कि last buying move before the drop कहाँ पे, ये बेरिश मार्केट में अप्लाई होता है और बुलिश मार्केट में last selling move before the buy वो कहाँ पे। इस वाले डायग्राम में अगर हम पहले वाले डायग्राम में देखेंगे तो ये दो जो पुल बैक हैं ये आपका एक्चुअल में ऑर्डर फ्लो है। मार्केट क्या करती है, आपका order block कभी टैप करेगी कि नहीं करेगी, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम आपके ऑर्डर फ्लो को टैप करेगी और मार्केट ऑर्डर फ्लो टैप होने के बाद पे वापस से कंटिन्यू करे या फिर रिवर्सल करे। इस वाले अगर केस में बात करें, ये वाला जो पहला वाला ऑर्डर फ्लो वो हमने क्यों नहीं लिया, क्योंकि ये जो पहला वाला हाई होता है वो आपका इंड्यूसमेंट का काम करता है। ये वाला पहला जो हाई है हमारा ये एज अ इंड्यूसमेंट वर्क करेगा, राइट। आपका इंड्यूसमेंट हो गया और इसके अब अभी हमें सेल करना है, इससे पहले तो हमें नहीं करना, चाहे आपका order block हो या ऑर्डर फ्लो हो, imbalance यहाँ पे कुछ भी अवेलेबल हो, बट यहाँ पे नहीं करते हैं। मेजॉरिटी जो आपकी सेलिंग होगी वो आपकी इंड्यूसमेंट के बाद ही होगी। अब इसके अब आप देखोगे तो आपकी जो last buying move before the drop कहाँ पे, वो यहाँ पे। तो ये वाला जो आपका एरिया है ये आपका हो गया order flow, bearish order flow इसको बोलेंगे। और मार्केट में जो order block होता है वो इसी ऑर्डर फ्लो के बीच में होता है, मे बी यहाँ पे हो सकता है, समटाइम यहाँ पे भी हो सकता है। और मार्केट उसी order block को most of the time tap भी करता है, क्योंकि जो ऑर्डर फ्लो अनमिटिगेटेड होता है मोस्ट ऑफ द टाइम वही order block आपके काम का होता है, बाकी कोई भी order block आपके किसी काम का नहीं होता है। ये हम चार्ट पे समझेंगे तो और ज़्यादा अच्छे से आप समझ पाओगे। अगर हम दूसरे वाले डायग्राम में देखोगे, मार्केट ने जैसे इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, उसके बाद में क्या होता है, जनरली हमको मार्क करना होता है आपका ऑर्डर फ्लो कहाँ से, टॉप से लेकर के बॉटम तक, ये आपका बेरिश मार्केट में, और बुलिश मार्केट में बॉटम से लेकर टॉप तक। तो स्टार्टिंग से हम इसमें मार्किंग करेंगे तो आपका जो टॉप पे स्ट्रक्चर है वो कुछ इस टाइप से है, जो कि यहाँ पे मिटिगेट हो चुका है इस मूव से। तो ये आपका किसी काम का नहीं है, चाहे आपका यहाँ पे order block बने या नहीं बने, वो आपके किसी काम का नहीं है, उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है। और दूसरा ये कि नेक्स्ट जो आपका ऑर्डर फ्लो बना वो यहाँ पे है। इस वाले फेज में भी क्या हुआ, मार्केट ने इसको मिटिगेट कर दिया। अब अगर हम बॉटम की बात करें, जो कि नेक्स्ट ऑर्डर फ्लो बना था वो यहाँ पे पहला वाला जो ऑर्डर फ्लो होता है या फिर फर्स्ट इंटरनल हाई होता है जो कि यहाँ पे, ये आपका काम करता है एज अ इंड्यूसमेंट। तो सिर्फ यही एक ऑर्डर फ्लो बचा है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद में। तो मार्केट में क्या हुआ कि मार्केट ने इसी ऑर्डर फ्लो को टैप किया और टैप होने के बाद में यहीं से मार्केट जो आपका नीचे की तरफ ड्रॉप होगा। ये आपकी बहुत ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी होती है कि मार्केट यहीं से ड्रॉप होगा। चाहे आपका order block अब एक्सट्रीम पे हो या बीच में बना हो, कहीं पे भी बना हो, उसकी प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है, क्योंकि मार्केट आपके मोस्ट ऑफ द टाइम आपके अनमिटिगेटेड जो ऑर्डर फ्लो होता है उसको टैप करता है और उसी अनमिटिगेटेड ऑर्डर फ्लो में जो भी order block बनेगा, फॉर एग्जांपल के लिए आपका यहाँ पे order block बन जाए या फिर यहाँ पे बने या मिडिल में बन जाए, उसी order block को टैप करके मार्केट नीचे आएगा। इसी तरीके से हम एक सही वैलिड order block को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। दूसरा ये कि आपको एक जब ऑर्डर फ्लो आइडेंटिफाई करना आ जाता है तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको एक ट्रेंड की डायरेक्शन क्लियर हो जाती है। इस डायग्राम में देखेंगे, डायग्राम आपका सेम है ताकि आपको अच्छे से क्लियर तरीके से समझ आ सके। मार्केट ने जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर आपका इस वाले पॉइंट पे हुआ है, तो जब मार्केट ने इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया डाउन साइड में यहाँ पे, करेक्ट, तो मार्केट ने जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया आपको आइडेंटिफाई करना है कि आपका इंड्यूसमेंट कहाँ पे, तो इंड्यूसमेंट आपका कहाँ पे जाकर के कंफर्म हुआ। पहले मार्केट कुछ इस टाइप से आई, राइट, और यहाँ पे आकर के आपका इंड्यूसमेंट कंफर्म हुआ। तो फर्स्ट हाई जैसे ही मार्केट लेगी, ये आपका इंड्यूसमेंट है और इस पे आपको कोई भी बाय सेल नहीं करना है। इवन यहाँ पे आपको क्लियर order block भी दिख रहा है, ये पूरा ऑर्डर फ्लो भी दिख रहा है, बट यहाँ पे आपको सेल नहीं करना है क्योंकि फर्स्ट इंटरनल हाई होता है वो इंड्यूसमेंट का काम करता है। अब आपको टॉप से लेकर के बॉटम तक ऑर्डर फ्लो मार्किंग करनी है कि कौन सा मिटिगेट है, कौन सा अनमिटिगेटेड है और कहाँ पे आपको चांस लेना चाहिए। अगर हम टॉप से बात करें तो last buying move before the drop कहाँ पे है, जो कि यहाँ पे है, क्योंकि यही एक वैलिड आपका पुल बैक है। उसके बाद मार्केट नीचे आई है तो इसको हम एक्सटेंड करेंगे तो ये ऑलरेडी मिटिगेट हो चुका है इस वाले मूव से। और नेक्स्ट वाला जो ऑर्डर फ्लो है, अगर आप इसमें मार्किंग करोगे तो आपका last buying move before the drop कहाँ पे है, स्टार्टिंग से अगर हम बात करेंगे तो पहला तो आपका ये पूरा पोर्शन है एक्चुअली ये वाला, राइट, इस टाइप से। बट अगर हम इसको थोड़ा सही तरीके से इसको मार्किंग करें इस वाले पूरे पोर्शन को, ये वाला इस टाइप से, राइट, बट ये वाला आपका यहाँ पे मिटिगेट हो चुका है क्योंकि ब्रेक हुआ, मिटिगेट हो गया। बट क्या होता है कि सम टाइम मार्केट में जो बड़ा वाला आपका ऑर्डर फ्लो है ये वाला, इसके बिटवीन में भी माइनर ऑर्डर फ्लो क्रिएट होते हैं मार्केट में। अगर वो तो उनको हम ऐसा ऑर्डर फ्लो लेते हैं, बट उस केस में लेते हैं जब मार्केट में ऑर्डर फ्लो ऑलरेडी टैप हो गया हो और सारे ऑर्डर फ्लो टैप हो गए हो और मार्केट में ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया हो, उस केस में हम इसमें लेते हैं। अभी हम थोड़ा और आगे जाएंगे तो आपको और ज़्यादा क्लियर समझ में आ जाएगा। इस वाले ऑर्डर फ्लो में अगर हम मार्किंग करेंगे इस बिटवीन में कि कौन-कौन सा माइनर ऑर्डर फ्लो है, तो स्टार्टिंग से बात करेंगे तो ये आपका पहला पुल बैक है जो कि इस तरीके से काम किया है, दूसरा ये वाला है जो कि ऑलरेडी इस वाले वीक ने मिटिगेट कर दिया है, और तीसरा ये, ये सब मिटिगेट हो चुके हैं। तो इस वाले पूरे लैग में अगर आप देखोगे तो सिर्फ यही एक एरिया था जो कि अनमिटिगेटेड था और हाई प्रोबेबिलिटी था, जिसकी वजह से मार्केट में भी ड्रॉप आया। दूसरा ये कि यहाँ पे प्रॉपर imbalance था, order block था, मार्केट ने उसको रिस्पेक्ट किया और इसी का एक रीज़न था, बड़ा रीज़न कि यही order block हमारा काम किया। बाकी के इतने सारे order block बने थे वो किसी काम के नहीं थे क्योंकि वो सारे ऑर्डर फ्लो मिटिगेट हो चुके थे। अभी हम थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं, थोड़ा और क्लियर आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में order block कैसे काम करता है। अगर हम नीचे की तरफ मार्क करें, मार्केट ने जैसे इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद में क्या हुआ, हमको चाहिए आपका इंड्यूसमेंट। इंड्यूसमेंट कहाँ पे बना है आपका, इस वाले पॉइंट पे।
मार्केट जब भी इसको लेगी, इसके अबव जो भी अनमिटिगेटेड ऑर्डर फ्लो है उनको हमें मार्क करना होगा, तभी जा करके मार्केट में एक मोमेंटम देखने को मिलेगा। और लास्ट अगर buying move before the drop बात करोगे तो एक्चुअल में जो बाइंग मूव है वो ये पूरी मूव है, और उसके बाद में क्या हुआ, मार्केट नीचे की तरफ आई। अगर मैं इसको एक्सटेंड करूं इस तरीके से, ठीक है, तो ये वाला पूरा आपका ऑर्डर फ्लो बन चुका है, बेरिश ऑर्डर फ्लो। मार्केट इस वाले फेज में आएगी और इस वाले फेज में हमको आइडेंटिफाई करना होगा कि आपका order block कहाँ पे है, क्योंकि इसके बीच में ही आपका order block या माइनर ऑर्डर फ्लो आपका काम करेगा। अगर हम इस वाले फेज में देखेंगे कि आपका ऑर्डर फ्लो कहाँ पे है, पहली बात तो ये कि सारे order block यहाँ पे मिटिगेट हो चुके हैं, ये सारे, तो ये आपके किसी भी काम के नहीं है। अगर हम थोड़ा सा नीचे की तरफ जाएंगे तो आपका जो order block है वो कहाँ पे है, सिर्फ एक ही order block है जो कि यहाँ पे बना है, जो अनमिटिगेटेड है, बस वही order block आपके काम का है, बाकी सारे बेकार हैं। क्योंकि अगर आप ऑर्डर फ्लो भी देखोगे वो सारे मिटिगेट हो चुके हैं, ये पूरा ऑर्डर फ्लो है वो भी मिटिगेट हो चुका है। और ये पहला वाला जो ऑर्डर फ्लो है जो कि यहाँ पे बना है, इसको हमें बिल्कुल भी नहीं लेना, ये आपका ऐसा इंड्यूसमेंट काम करता है। इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ, राइट। तो ये वाला जो पहला वाला होता है ये आपका इंड्यूसमेंट होता है, इसको कभी भी नहीं लेना है और ये आपका इंड्यूसमेंट का काम करता है। इसके अब अगर कुछ भी बनता है अनमिटिगेटेड है तो उस एरिया पे आपको इंटरेस्ट दिखाना है for buy and sell. Same चीज़ें नेक्स्ट अटेम्प्ट में हुई, मार्केट ने जैसे ही इसको ब्रेक किया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, जैसे ही ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ मार्केट नीचे की तरफ आई। अब जो पहला वाला एरिया आपका बना है ये आपका बनता है ऑर्डर फ्लो नहीं है। ये जो पहला वाला एरिया होता है, पहला जो ऑर्डर फ्लो होता है, फर्स्ट रिसेंट हाई होता है, वो आपका इंड्यूसमेंट होता है। मार्केट उसको टैप करे, आपको एंट्री नहीं लेनी है। आपको एंट्री कब लेनी है, उस इंड्यूसमेंट को लेने के बाद में, जब मार्केट इस इंड्यूसमेंट को ले लेगी और उसके बाद आपको आइडेंटिफाई करना होगा इससे अब अब आपका ऑर्डर फ्लो कहाँ पे है। अगर हम ऑर्डर फ्लो की बात करें टॉप से, तो लास्ट बाइंग मूव ये है बिफोर the drop, जो कि एक्चुअल में मोमेंटम जहाँ से स्टार्ट हुआ है। अगर मैं इसको मार्किंग करना स्टार्ट करूँ कुछ इस टाइप से, तो ये आपका कंप्लीट ऑर्डर फ्लो है। अगर इस ऑर्डर फ्लो की बात करें कि इसके बीच में कैसे करके हम उसको आइडेंटिफाई करें, आपका order block आइडेंटिफाई करें या फिर माइनर ऑर्डर फ्लो कैसे आइडेंटिफाई करें। अगर हम टॉप से भी बात करें जो कि यहाँ पे है, तो last buying move before the drop आपका ये है पहला एरिया, और दूसरा आपका last buying move before the drop आपका ये है। तो ये दो एरिया जहाँ पर आप इंटरेस्ट ले सकते हो फॉर बाय सॉरी सेल, क्योंकि मार्केट आपका बेरिश है, तो इन दोनों एरिया में ही मार्केट की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहेगी कि मार्केट इनको टैप करे और उसके बाद में मार्केट नीचे जाए। अगर हम इस order block को टैप करें जो कि यहाँ पे राइट, इसको मैं एक्सटेंड कर देता हूँ इस टाइप से, और दूसरा जो आपका order block है वो यहाँ पे क्रिएट हुआ है कुछ इस टाइप से, राइट। तो ये तो जो एरिया है वहीं पे आपको इंटरेस्ट लेना है फॉर सेल, क्योंकि मार्केट आपका बेरिश है। और हमको एंट्री कैसे लेनी है ये हम आने वाले पार्ट में सीखेंगे कि कैसे करके हम एंट्री ले सकते हैं और उसको लोअर टाइम फ्रेम में कैसे करके एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे कि आपका imbalance क्या होता है, आपका एफवीजी क्या होता है, fair value gap, inefficient price action, imbalance, ये सारे अलग अलग नाम है बट इनके सारे एक ही काम है।
दूसरा आपका ये है कि आपका order block क्या होता है और आपका ऑर्डर फ्लो क्या होता है, क्योंकि order block जो होता है वो आपका ऑर्डर फ्लो से बनता है। तो जो मेजर जो चीज़ है वो आपका स्ट्रक्चर है और स्ट्रक्चर के बाद में आपको आइडेंटिफाई करना है आपका इंड्यूसमेंट कहाँ है। फिर दूसरा आपका है कि आपका ऑर्डर फ्लो कहाँ है, क्योंकि ऑर्डर फ्लो आप आइडेंटिफाई कर पाओगे तभी जाकर के आप एक वैलिड order block को आइडेंटिफाई कर पाओगे, एक वैलिड imbalance को आइडेंटिफाई कर पाओगे, तभी जाकर के आप इन चीज़ों को आगे स्टेप बाय स्टेप कर पाओगे। और आपको हर एक चीज़ बार बार करनी है, रिपीट करनी है, जब तक कि आपका एक टॉपिक क्लियर ना हो जाए तब तक कि आप नेक्स्ट टॉपिक पे मूव मत करिएगा, नहीं तो दिक्कत हो जाती है। आपको फर्स्ट स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ करनी है। पहले आपका स्ट्रक्चर ठीक होना ज़रूरी है। अगर आपका स्ट्रक्चर ठीक नहीं है तो आप ये वीडियो मत देखो, पहले आप स्ट्रक्चर ठीक करो अपना, स्ट्रक्चर आपका ठीक हो गया फिर step by step next step पे जाओ, imbalance को आइडेंटिफाई करना सीखो जो प्रोसेस है, उसके बाद में आप अपने order block को आइडेंटिफाई करना सीखो, एंट्री मत लो, सिर्फ आइडेंटिफाई करना सीखो। तीसरा ये है कि आप अपना ऑर्डर फ्लो को आइडेंटिफाई करना सीखो और उन सब के बाद में ये सारा कॉम्बिनेशन आप इसके साथ में अप्लाई कर सकते हो। कहीं भी किसी भी मार्केट में किसी भी पेयर में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हर एक जगह स्मूथली वर्क करेगा। बस आपको हर एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप करनी है, आपको कोई भी चीज़ कॉम्प्लिकेट नहीं करनी, सारी चीज़ें एक साथ नहीं लगानी है, क्योंकि जितना आप सुकून से सीखोगे, जितना आप स्टेप बाय स्टेप सीखोगे, उतना जल्दी सीख पाओगे। अगर आप कोशिश ये करोगे कि सारी चीज़ें एक साथ पता चल जाए मैं सीख जाऊंगा, तो उसमें सबसे ज़्यादा वक्त लगेगा और सबसे ज़्यादा दिक्कत आपको ही होगी। आप स्टेप बाय स्टेप करिए, आप एक वीक स्ट्रक्चर पे काम करिए, एक वीक आप order block पे काम करिए, एक वीक आप ऑर्डर फ्लो पे काम करिए, आप देखोगे ना एक महीने में आपका पूरा कंप्लीटली गेम चेंज हो जाएगा, स्ट्रक्चर मैपिंग से लेकर के एंट्री तक का। तो thank you so much watching the entire session and I will see you in the next video. Happy trading.